एक्ट्रेस Rekha ने आज भी अपनी खूबसूरती का बहुत ख्याल रखते हैं। वैसे लंबे करियर में Rekha का नाम कई अभिनेताओं के साथ जुड़ चुका है, जिसके चलते वो सुर्खियों में हमेशा ही रहे हैं। Amitabh Bachchan के साथ Rekha का रिश्ता किसी से छुपा नहीं है। एक समय था जब Rekha Amitabh Bachchan से बेहद प्यार करती थी। साल 1980 में Rekha अपने दिल में चाहती थी कि अमिताभ इस रिश्ते के बारे में कम से कम ज़माने के सामने दो बात कहे। हालांकि ऐसा नहीं हुआ और एक दिन Rekha ने अपने एक अंदाज से पूरी फिल्म इंडस्ट्री को हिला कर रख दिया। 1980 में RishiKapoor और नीतू सिंह की शादी हुई। आमतौर पर शादी में लोगों की निगाह दूल्हा दुल्हन पर होती है, लेकिन Rekha जैसे ही इस फंक्शन में आई, सबकी निगाह उनकी तरह हो गई। ऐसा इसलिए क्योंकि एक शादीशुदा महिला की तरह Rekha उस दिन सिंदूर लेकर आई थी। Rekha की मांग से भरे सिंदूर को हर कोई आश्चर्य से देख रहा था, हैरानी सभी को हो रही थी। उसी समारोह में दबी आवाज़ में बात हुई कि क्या Rekha ने Amitabh Bachchan से शादी कर ली। उस रात की तस्वीरें कई मैगजीन में छपी, लेकिन Rekha ने इस बारे में कभी खुलकर बात नहीं की। Bollywood सूत्रों के मुताबिक Rekha अपने प्यार के नाम पर सिंदूर लगाती है, जिसके लिए वो पिछले 35 सालों से तरस रही है। हालांकि कुछ लोगों का कहना ये है कि Rekha अपनी खूबसूरती को बढ़ाने के लिए मांग में सिंदूर भर देती है। एक्टर विनोद मेहरा का नाम भी Rekha से जुड़ा और आलम ये रहा कि लंबे समय तक दोनों की प्रेम कहानी की चर्चे फिल्मी मैगजीन और अखबारों में छाए रहे। उन दिनों खबरें थी कि दोनों ने चुपके से शादी भी कर ली है। Rekha ने 1990 में बिजनेसमैन मुकेश अग्रवाल से शादी की, लेकिन तीन महीने के अंदर ही ये शादी टूट गई। दोनों का तलाक हो गया और कुछ दिनों बाद मुकेश ने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। मुकेश अग्रवाल उस समय के मशहूर हॉटलाइन ग्रुप और निकिताशा ब्रांड के मालिक थे। Rekha और मुकेश की साथ में तस्वीरें देखकर तब सबको यही लगा था कि आखिरकार Rekha की ज़िंदगी में जिस प्यार की कमी थी वो शायद उन्हें मिल गया। लेकिन यह रिश्ता भी Rekha की ज़िंदगी में एक बड़ा तूफान लेकर आया। Rekha और मुकेश की शादी के अगले साल ही उन्नीस सौ इक्यानवे में Rekha के पति मुकेश अग्रवाल ने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। उस समय खबरें छपी थी कि जिस दुपट्टे से मुकेश ने फांसी लगाकर आत्महत्या की वो दुपट्टा Rekha का था। यहाँ तक कि Rekha और मुकेश के रिश्ते के बीच में दरार क्यों आई, ऐसे निजी सवाल भी Rekha से सरेआम किए गए। मुकेश अग्रवाल के आत्महत्या करने के बाद इस तरह की खबरें भी आई कि वो सनकी और बीमार थे। इसी सनक में आकर उन्होंने अपनी जान दे दी। अफवाहों से अलग मुकेश के करीबी दोस्तों का मानना था कि मुकेश अग्रवाल मुसीबतों के सामने से भागने वाले नहीं थे और उनके जान देने के पीछे उनकी मजबूरी नहीं बल्कि उनका आत्मसम्मान था। हालांकि मुकेश की मौत का राज आज तक राज ही है। मुकेश अग्रवाल के मौत के बाद Rekha पर भी उंगलियां उठने लगी। यहां तक भी कहा जाने लगा कि मुकेश Rekha के पीछे नहीं बल्कि Rekha मुकेश से शादी करने के लिए उनके पीछे पड़ी थी। इतना ही नहीं, Rekha पर यह आरोप भी लगे कि वो जानती थी कि उनकी शादी ज़्यादा दिनों तक नहीं चलने वाली है। हालांकि मुकेश के जाने के बाद भी उनके जीवन में कभी प्यार ठहर नहीं पाया। Rekha पिछले कई सालों से अपने बांद्रा स्थित घर में अकेली रह रही है। Rekha की निजी ज़िंदगी को उनके निजी सचिव फरहाना के अलावा कोई नहीं जानता।